दोस्तों rrb ntpc 2024 जो एग्ज़ाम होने वाला है उसके लिए दोस्तों बेस्ट तैयारी के लिए 2021 में जो एग्ज़ाम हुआ था सभी शिफ्ट का दोस्तों मैथ का डेली पीवाईक्यू दोस्तों मैथ का जो है ना daily PYQ previous year question daily upload किया जाता है, जिसमें कि 30 क्वेश्चन रहता है, जिससे कि आपका बेस्ट तैयारी भी होगा, 30 में से कितना सही हो रहा है दोस्तों। उसके बाद आपको पता चलेगा कि किस प्रकार के क्वेश्चन पूछा जाता है और आपका तैयारी कितना है। तो दोस्तों डेली वीडियो देखने के लिए 30 में 30 लाने के लिए सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं, लाइक कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। देखते हैं पहला क्वेश्चन है दोस्तों भिन्न से है, निम्न में से कौन सी भिन्न सबसे बड़ी है? सात बटा छः नौ, छः बटा ना सॉरी सात बटा नौ, छः बटा सात, बाईस बटा पच्चीस, ग्यारह बटा तेरह। तो आपको बताना है कि सबसे बड़ा भिन्न कौन सा है। तो दोस्तों आपको सबसे पहले तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके आप पता लगा सकते हैं कौन सी संख्या बड़ी संख्या है। उसके बाद दोस्तों इसको भाग देकर पता लगा सकते हैं। तो दोस्तों इसका correct answer option number B आएगा। आप लोग भाग दीजिएगा तो आपको बड़ी संख्या ग्यारह बटा तेरह सबसे बड़ी भिन्न आ जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है कि कौन सा भिन्न सबसे छोटी है। तो दोस्तों ऑप्शन में दिया गया नौ बटा ग्यारह, ग्यारह बटा बारह, आठ बटा तेरह, दस बटा चौदह। तो सबसे छोटी भिन्न कौन सी है? तो दोस्तों पहला है क्या आप क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके पता लगा सकते हैं, नहीं तो दोस्तों उसको भाग देकर पता लगा सकते हैं, जो कि NTPC में पूछा गया है। करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी आएगा आठ बटा तेरह। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थ्री है कि माइनस तीन बटा दो, तीन बटा दो, ग्यारह बटा चार, पाँच बटा दो में सबसे बड़ी भिन्न ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों आपको देखने से पता चल जाए कि ग्यारह बटा चार जो है ना सबसे बड़ी भिन्न है। बड़ी बड़ी संख्या कौन सी है, सबसे बड़ा भिन्न कौन सा है, ग्यारह बटा चार। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर है कि सबसे निम्नलिखित में से कौन सी सबसे छोटी भिन्न है। तो दोस्तों भिन्न जो है सबसे छोटी कौन सी है, सात बटा आठ, दस ब-, सात बटा दस, तीन बटा चार और पाँच बटा सात। सबसे छोटी भिन्न कौन सी है? तो दोस्तों आप क्रॉस मल्टीप्लिकेशन भी करके पता लगा सकते हैं, नहीं तो इसको भाग देकर, तो भाग दीजिएगा तो इसका correct answer option number B आ जाएगा, सात बटा दस। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नलिखित में से सबसे बड़ी भिन्न को ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों देखिए पाँच बटा छः, छः बटा ग्यारह, दो बटा तीन, आठ बटा नौ, उसके बाद छः बटा सात।
सबसे पहले हम इनका अंतर देखेंगे। पाँच बटा छः में अंतर कितना है, एक है। छः बटा ग्यारह में अंतर कितना है, पाँच है। उसके बाद दो बटा तीन में एक, आठ बटा नौ में एक, छः बटा सात में एक। तो दोस्तों अगर जिसका अंतर एक है, सेम है, तो उसके बाद अगर उसका हर अंश से बड़ा है तो दोस्तों उसमें जो है ना अंश जिसका बड़ा रहेगा वही बड़ा भिन्न होगा। इसमें पाँच बटा छः, दो बटा तीन, आठ बटा नौ, छः बटा सात में कौन सा बड़ा है, तो आठ बटा नौ, इसका अंश दोस्तों बड़ा है। तो दोस्तों आठ बटा नौ, उसके बाद छः बटा ग्यारह में अब देखेंगे कि कौन सी संख्या बड़ी भिन्न है। तो दोस्तों क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर लेंगे, नौ में छः से गुना करेंगे चौवन हो गया, ग्यारह में आठ से गुणा करेंगे अट्ठासी हो गया। अब चौवन बड़ा है कि अट्ठासी, तो ये अट्ठासी बड़ा है तो आठ बटा नौ बड़ा हो गया। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर है, जो कि जेई में पूछा गया है। देख लीजिए दोस्तों, इसका दिया गया सबसे बड़ा भिन्न आठ बटा नौ है। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि दो बटा तीन, तीन बटा चार, चार बटा पाँच और पाँच बटा छः, बताना है कि सबसे बड़ी भिन्न और सबसे छोटी भिन्न का अंतर। तो सबसे बड़ा भिन्न निकालना सबसे पहले, तो अंतर देखेंगे, एक है इसका अंतर, इसका भी अंतर एक है, चार बटा पाँच का भी अंतर और पाँच बटा छः का, तो अंतर देख लिया। उसके बाद हर जो है ना अंश से बड़ा है, क्या है दोस्तों, हर जो है ना ये हर बोलते हैं, इसको अंश बोलते हैं। हर जो है ना अंश से बड़ा है, तो जो अंश बड़ा होगा, दो तीन चार पाँच में बड़ा कौन सा है दोस्तों, पाँच, तो वही बड़ी संख्या कौन सी बड़ा अंश हो गया पाँच बटा छः, और जो छोटा अंश होगा वो छोटी संख्या होगी। तो ये पूछा गया है दोस्तों बड़ी संख्या और छोटी संख्या भिन्न का अंतर, तो आपको पाँच बटा छः माइनस दो बटा तीन का अंतर बताना है। तो दोस्तों आप अंतर बताइएगा, correct answer option number C आएगा, एक बटा छः आएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन है, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे बड़ा है। तो दोस्तों पाँच पंद्रह बटा सोलह, बाईस बटा चौबीस बटा पच्चीस, चौंतीस बटा पैंतीस, उन्नीस बटा बीस। तो दोस्तों सब का अंतर एक है और हर जो है अंश से बड़ा है, तो सबसे बड़ी भिन्न कौन सी है दोस्तों, जो अंश बड़ा होगा वही होगा। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन, पाँच बटा ग्यारह, तीन बटा पंद्रह, बारह बटा एक ग्यारह, चार बटा सात, नौ बटा ग्यारह, सबसे बड़ा भिन्न कौन सा है। तो दोस्तों जो कि पाँच बटा ग्यारह है, तीन बटा पंद्रह है, बारह बटा ग्यारह है, चार बटा सात है और नौ बटा बारह है। तो दोस्तों ऐसे देखने से पता चल रहा है कि दोस्तों आप बारह बटा ग्यारह ये ये जो है ना सबसे बड़ा भिन्न है, क्योंकि दोस्तों ये पॉइंट में आएगा, जीरो पॉइंट जीरो पॉइंट से आएगा, सब जीरो पॉइंट से, और ये जो है ना भाग देंगे तो वन पॉइंट से जाएगा। तो सबसे बड़ा भिन्न कौन सा है, एक बारह बटा ग्यारह, ऑप्शन नंबर इसका जो है ना बारह बटा ग्यारह, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन है कि एक बटा दस, एक बटा सौ, एक नौ बटा एक हज़ार और पाँच सौ बटा दस हज़ार, सबसे छोटा भिन्न कौन सा है। तो दोस्तों आप हल कीजिएगा, एक बटा दस है तो कितना आ जाएगा, जीरो पॉइंट कितना आ जाएगा दोस्तों, जीरो पॉइंट वन। इसका कितना आ जाएगा, जीरो पॉइंट जीरो वन हो जाएगा। इसका कितना आ जाएगा, जीरो पॉइंट जीरो जीरो नाइन आ जाएगा। इसका पॉइंट कितना आ जाएगा दोस्तों, दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, उसके बाद जीरो पॉइंट जीरो फाइव आ जाएगा। तो सबसे छोटी भिन्न कौन सा है, तो option number D, option number D जो है ना zero point zero zero nine, option number D इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों क्वेश्चन नंबर टेन है कि कौन सा सबसे बड़ी भिन्न है। तो दोस्तों सबसे बड़ी भिन्न कौन सी, ऑप्शन नंबर डी ग्यारह बटा चौबीस। आप लोग देख लीजिए, आठ बटा उन्नीस, नौ बटा बाईस, दस बटा तेईस, ग्यारह बटा चौबीस। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन है, ग्यारह अनुपात चौदह, सत्रह अनुपात इक्कीस, पाँच अनुपात सात, दो बटा तीन, सबसे बड़ा भिन्न यानी ग्यारह अनुपात है तो बाटा में कर देंगे, सत्रह बटा ये इक्कीस हो गया, पाँच बटा सात हो गया और दो बटा तीन हो गया। तो दोस्तों आपको पता करना घटते क्रम में, सॉरी अनुपातों को घटते क्रम में लगाए कौन सी संख्या आखिरी होगी। तो दोस्तों आपको घटते क्रम में लगाना है, तो सबसे पहले आपको पता करना है बड़ी संख्या, उसके बाद छोटी संख्या, उसके बाद छोटी संख्या, उसके बाद छोटी संख्या, ये पता करना है। उसके बाद दोस्तों घटते क्रम में सजाएंगे। तो इसका correct answer option number C आएगा, क्योंकि सबसे आखिरी की संख्या पूछ रहा है। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, कौन सी भिन्न सबसे बड़ी भिन्न है। दोस्तों सबसे बड़ी भिन्न कौन सी है तो आपको पता करना है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन भी करके पता कर सकते हैं, नहीं तो दोस्तों भाग करके। इसका correct answer option number sorry option number B आएगा, चार बटा बीस। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, निम्नलिखित सबसे बड़ा भिन्न कौन सा है। तो दोस्तों थर्टीन का जो है ना कमेंट बॉक्स में आपको कर ए, ए, आंसर बताना है। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दिया गया, नीचे दी गई भिन्नों में सबसे छोटी भिन्न कौन सी है, आपको बताना है चार बटा नौ, पाँच बटा चार, तीन बटा आठ और छः बटा नौ। तो दोस्तों ये जो है ना चार बटा नौ है, पाँच बटा चार है, तीन बटा आठ है, उसके बाद छः बटा सात है। तो दोस्तों पाँच बटा चार जो कि ये सबसे बड़ी भिन्न हो गया, तो ऑप्शन में जो कि पाँच बटा चार है ऑप्शन नंबर डी इसको हटा देंगे। उसके बाद दोस्तों चार बटा नौ, तीन बटा आठ और छः बटा सात आपको इसमें हल करना है। तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर सकते हैं, चार आठ बत्तीस हो गया, नौ तिया सत्ताईस, सबसे छोटा पूछा गया है तो ये बड़ा हो गया, इसको हटा देंगे क्योंकि चार बटा नौ ऑप्शन नंबर बी भी खत्म हो गया। उसके बाद सात में तीन से गुना करेंगे इक्कीस हो गया, आठ में छः से गुना करेंगे चौबीस हो गया, ये बड़ा है, छः बटा सात हटा देंगे, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है कि निम्नलिखित में से कौन सी सबसे बड़ी भिन्न है। तो दोस्तों आपको भाग दीजिएगा, correct answer option number B आया। ग्रुप डी में क्वेश्चन पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है कि निम्नलिखित में से सबसे छोटी भिन्न संख्या ज्ञात कीजिए। सबसे छोटा भिन्न ज्ञात करना है दोस्तों, ग्रुप डी में पूछा गया है। करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए आएगा, उन्नीस बटा छत्तीस। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन, आठ बटा छः, छः बटा चौदह, पाँच बटा तीन और नौ बटा पाँच। तो दी गई सबसे बड़ा भिन्न ज्ञात करना है। तो दोस्तों सबसे पहले इनको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन भी कर सकते हैं, नहीं तो दोस्तों इसको भाग देकर पॉइंट में देख लेंगे कितना कितना आ रहा है। इसका correct answer option number C आएगा नौ बटा पाँच। चलिए अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से सबसे छोटी भिन्न कौन सी है। तो दोस्तों छोटा भिन्न आपको पता करना है, correct answer option number B आएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है कि सबसे न्यूनतम भिन्न कौन सा है। सबसे छोटा भिन्न जो कि एनटीपीसी में दोस्तों पूछा गया है। दोस्तों छः बटा पाँच है, चार बटा तीन है, तीन बटा दो है, उसके बाद पाँच बटा चार है। तो दोस्तों देखिए पाँच बटा छः इसका अंतर एक है, इसका अंतर एक है, इसका अंतर एक है, इसका अंतर एक है, लेकिन उसमें क्या है दोस्तों, हर जो है अंश से छोटा है। क्या है? अंश से छोटा है। इसमें जो है ना दोस्तों इसका करेंट करेक्ट आंसर आपको बताना है, क्योंकि उन्नीस का इसमें बताना है कि हर जो है अंश से छोटा है। आप लोग देख लीजिए, जो कि पहले देखते थे कि हर अंश से बड़ा है, हर जो है ना अंश से बड़ा है, तो जो अंश बड़ा होगा वही बड़ी संख्या होगी। इसमें जो है ना हर जो है अंश से छोटा है, तो आपको इसका करेक्ट आंसर बताना है, उन्नीस का करेक्ट आंसर बताना है कि कौन सी बड़ी भिन्न सॉरी न्यूनतम भिन्न होगी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, पाँच बटा आठ, तीन बटा चार, तेरह बटा सोलह और सत्रह सात बटा बारह में सबसे छोटा भिन्न कौन सा है। करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर डी आएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा एक न्यू न्यूनांक भिन्न है, माने न्यूनतम भिन्न है, छोटा वाला भिन्न, जो कि ए एल पी में पूछा गया है। दोस्तों उन्नीस बटा इक्यानवे बटा पंद्रह, उनहत्तर बटा छब्बीस, एक सौ पाँच बटा बारह, इकतालीस बटा सत्रह। तो दोस्तों क्रॉस मल्टीप्लिकेशन भी कर सकते हैं, नहीं तो इसको भाग देकर भी कर सकते हैं। न्यूनतम भिन्न वह भिन्न जिसके अनुपातिक भिन्नों का एक कॉमन गुणन गुणनखंड हो। तो दोस्तों जो कि कॉमन गुणनखंड हो, जो कि ऑप्शन नंबर इसका सी है ना, जो कि एक न्यूनांक भिन्न, न्यूनांक भिन्न वह न्यूनांक भिन्न होता है, वह भिन्न होता है जिसके अनुपातिक भिन्नों का एक कॉमन गुणनखंड हो, जो कि कॉमन गुणनखंड हो वही न्यूनांकित न्यूनांक भिन्न होता है, जो कि एएलपी में पूछा गया। Correct answer option number C है। चलिए टाइप नंबर टू होता है दोस्तों, चेंज होता है, अवरोही क्रम में सजाना है दोस्तों इसको। अवरोही क्रम में क्या है दोस्तों, घटते क्रम में। क्या अवरोही माने घटते क्रम में सजाना है। सबसे बड़ी संख्या देख लीजिए, सबसे बड़ी संख्या, उसके बाद छोटी, उससे छोटी संख्या, उसके बाद ये छोटी संख्या, उसके बाद ये छोटी संख्या, तो सबसे बड़ा, उसके बाद उसके छोटा, उसके बाद छोटा। तो ऑप्शन नंबर बी जो है ना, ये जो है ना बी करेक्ट आंसर है। क्या है दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है। दिया गया है कि निम्न एक बटा तीन, चार बटा सात, दो बटा पाँच को आरोही क्रम में, यानी आरोही क्रम के मतलब हुआ दोस्तों बढ़ते क्रम में। क्या है बरो, देखिए और ना आरोही, इसमें तीन अक्षर है तो बढ़ते क्रम में सजाना है, तीन से चार हो जाएगा। अवरोही चार से घटते क्रम में, यानी घटते क्रम में। ये आरोही पूछ रहा है यानी बढ़ते क्रम में सजाना है। तो इसका करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी आ जाएगा। ऑप्शन नंबर सी देख लीजिए, जो कि भाग देकर बनाया गया है। सबसे पहले एक बटा तीन यानी जीरो पॉइंट थ्री फोर, उसके बाद बढ़ते क्रम, उसके बाद फोर आ जाए, जीरो पॉइंट फोर आ जाएगा, दो बटा पाँच, उसके बाद उससे बढ़ते क्रम में जीरो पॉइंट फाइव एट। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, जो कि दिया गया है दोस्तों, जिसे दशमलव संख्या इतना है zero point two five, one point two four, इतना इतना आरोही क्रम में व्यवस्थित करें। इसको आरोही माने बढ़ते क्रम में सजाना है। सबसे बड़ी संख्या इसमें कौन सी है दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी है। ऑप्शन नंबर डी जो है ना बढ़ते क्रम में सजाना है। क्या है दोस्तों, ऑप्शन नंबर बढ़ते क्रम में इसका सजाना, जो कि एएलपी में, सॉरी एएलपी में पूछा गया। आप लोग देख लीजिए अभिष्ट विकल्प उत्तर कौन सा, ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, निम्नलिखित में से कौन सा आरोही क्रम में है? आपको बताना है दोस्तों option number A B C D में कि आरोही कौन बढ़ते क्रम में है। सबसे पहले दोस्तों आपको इसमें भाग देना है, भाग देने के बाद आपको पता चलेगा कौन बढ़ते क्रम में सजाया गया है। Correct answer option number A आएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है दोस्तों, निम्नलिखित विकल्पों में से आरोही क्रम में सजाना है, बढ़ते क्रम में, तो आपको बताना है कि इसमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा, कमेंट बॉक्स में बताना, जो कि एनटीपीसी में पूछा गया है। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, अनुपात पाँच अनुपात ना अनुपात में है दोस्तों पाँच अनुपात तीन, सात अनुपात पाँच और छः बटा अनु छः अनुपात चार, आरो अवरोही क्रम में क्या है, अवरोही क्रम में यानी घटते क्रम में, घटते क्रम में सजाना है दोस्तों। आपको बताना है कि कौन सी संख्या अवरोही क्रम में है, ऑप्शन नंबर सी।
ऑप्शन नंबर सी है दोस्तों, जो कि पाँच बटा तीन, पाँच बटा तीन को भाग दीजिए वन पॉइंट सिक्स सेवन। उसके बाद दोस्तों छः बटा चार को भाग दीजिएगा तो कितना वन पॉइंट कितना आ जाएगा, वन पॉइंट दोस्तों पाँच, पाँच, उसके बाद सात बटा पाँच। इसका correct answer option number C. चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है कि बढ़ते क्रम में, क्योंकि चयन करें बढ़ते क्रम में सजाना है। Correct answer option number A आएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, एक परिमेय संख्या है चार बटा माइनस नौ, माइनस सात बटा अठारह है, पाँच बटा माइनस छः है, माइनस दो बटा तीन को अवरोही क्रम में रखा जाए तो इनमें से कौन सी संख्या पहले रखी जाएगी। तो देखिए दोस्तों ऑप्शन है, इसका correct answer option number C आएगा, पाँच बटा माइनस छः। चलिए अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से अवरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। अवरोही क्रम में यानी घटते क्रम में, अवरोही क्रम में घटते क्रम में सजाना है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। तो दोस्तों 30 क्वेश्चन कंप्लीट होता है, 30 में से आपका कितना सही हो रहा है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। जय हिंद, वंदे मातरम। और चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।